नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप सभी ठीक ठाक और कुशल मंगल होंगे। गाइस, आज का हमारा वीडियो है animal husbandry class 11। आज का हमारा टॉपिक है camel management, ऊंट प्रबंधन। पशुपालन विज्ञान के अंदर अब तक मैं आपको गाय पढ़ा चुका हूं, उसके बाद हमने भैंस को पढ़ा और उसके बाद हमने भेड़ को पढ़ा और आज के वीडियो में हम बात करेंगे ऊंट के बारे में। चलिए गाइस, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। शुरू करने से पहले जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, पास में जो बेल आइकन है उस पर क्लिक करें ताकि आने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। और हाँ, जिन्होंने अब तक CAPTAIN AGRO ऐप को डाउनलोड नहीं किया है डाउनलोड जरूर कर ले, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले दो बातें, आप सभी का फोकस बोर्ड पर होना चाहिए। अगर आपका सबका फोकस बोर्ड पर होगा तो इतनी गारंटी देता हूं कि जो भी पढ़ाऊंगा आपको क्लास में ही याद हो जाएगा। दूसरी बात, आपको क्या करना है, एक नोटबुक लेकर बैठना है, जो भी मैं आपको पढ़ाऊं उसको आपको नोट करना है। सोशल मीडिया का जमाना है, दुनिया भर के नोट्स आपके पास होंगे, लेकिन उन नोट्स का क्या फायदा जो आपको याद नहीं है। इसीलिए आपको क्या करना है, नोट्स खुद से बनाने हैं और उनको याद करना है। अगर आपका पूरा फोकस वीडियो में रहा तो इतनी गारंटी देता हूं कि आपको इसी वीडियो में सब कुछ याद हो जाएगा। आ जाओ वीडियो स्टार्ट करते हैं। बात कर रहे हैं हम किसकी, ऊंट की। अच्छा, ऊंट को क्या कहा जाता है? सबसे पहला क्वेश्चन, इसको कहा जाता है रेगिस्तान, रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है, ship of desert कहा जाता है। अच्छा, इसी को ship of desert क्यों कहा जाता है? बैल को क्यों नहीं बोला, गधे को क्यों नहीं बोला? क्योंकि इसके अंदर कुछ तो गुण होंगे, क्योंकि ये कहाँ चलता है, रेगिस्तान में चलता है। अच्छा, क्यों चलता है? <coughs> देखो, रेगिस्तान ऐसी जगह है जहां पर पानी की कमी है। किसकी कमी है? पानी की कमी। अब ऊंट एक ऐसा पशु है जो कई दिनों तक बिना पानी पिए रह सकता है। मतलब ऐसा कहा जाता है कि ऊंट सात दिन तक बिना पानी पिए रहता है, सबसे पहला गुण। इसके अलावा रेगिस्तान में रेत है और रेत में चलने के लिए जो सक्षम है वो कौन है? ऊंट है, क्योंकि इसके पैर कैसे होते हैं? गद्दीदार होते हैं। तो ये आसानी से क्या करता है, रेगिस्तान में चल लेता है। इसीलिए इसको क्या कहा, रेगिस्तान का जहाज बोला गया, ship of desert इसको बोला गया। आओ आगे बढ़ते हैं। ये तो हो गई इसकी सामान्य जानकारी। अब हम बात करते हैं, देखो प्रेजेंट टाइम की अगर मैं बात करूं तो ऊंट कम है भारत के अंदर, करीबन करीबन 0.25 मिलियन ऊंट है, मतलब 25 लाख ऊंट है। लेकिन पहले ऊंटों की संख्या ज्यादा थी, अब ऊंट क्या है, धीरे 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 संख्या में कम हो रहे हैं। तो इसकी वजह से राजस्थान सरकार ने ऊंट को किसका दर्जा दे दिया, राज्य पशु का दर्जा दे दिया है। जैसे कि क्वेश्चन आ जाए कि हमारे राजस्थान का राज्य पशु कौन है, तो आपको याद रखना है कौन है, ऊंट है। अच्छा, ये दर्जा कब दिया गया, एक क्वेश्चन एग्जामिनर आपसे पूछता है, तो आप स्टार लगा के या एरो लगा के लिखोगे राज्य पशु का दर्जा। राज्य पशु का दर्जा कब दिया गया ऊंट को, तो आपको याद होना चाहिए कब दिया, 30 जून, 30 जून 2014 को ऊंट को राज्य पशु का दर्जा दिया गया है। अब हम बात करेंगे ऊंट के वर्गीकरण की, क्लासिफिकेशन ऑफ camel, की जो ऊंट होते हैं कितने प्रकार के होते हैं। अब आपके मन में आ रहा होगा कि सर ऊंट एक प्रकार के होते हैं, नहीं, ऊंट कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से होते हैं, आओ नोट करते हैं। मैं बात कर रहा हूं ऊंट की camel, और जो ऊंट है कितने प्रकार के, दो प्रकार के। जरा बताओ दो प्रकार कौन कौन से हैं। एक तो ऐसे ऊंट जिन पर क्या होता है, सिर्फ और सिर्फ एक कुबड़ पाया जाता है। कितना कुबड़ पाया जाता है, एक कुबड़। तो एक तरफ तो आप लिखोगे एक कुबड़ वाला ऊंट, क्या लिखोगे, अरे बोलो एक कुबड़ वाला ऊंट आप लिखोगे। अच्छा, इसको हम इंग्लिश में क्या बोलेंगे, तो इसको या तो वन हम्प्ड आप बोल दो या सिंगल हम्प्ड बोल दो। क्या बोल दो, सिंगल हम्प्ड बोल दो, या फिर आप क्या बोल दोगे, वन हम्प्ड बोल दोगे। इसके अलावा ऊंट का दूसरा प्रकार हमारे पास आता है, इसमें हम लिखेंगे दो कुबड़ वाला ऊंट। क्या लिखेंगे, दो कुबड़ वाला ऊंट। ऐसा ऊंट जिस पर दो कुबड़ पाए जाते हैं। इंग्लिश में क्या बोलोगे, टू हम्प्ड बोलोगे या फिर डबल हम्प्ड भी आप बोल सकते हो। क्या बोल सकते हो, डबल हम्प्ड या फिर टू हम्प्ड आप बोल सकते हो। अब देखो इसमें तो क्या होगा, शरीर पे बीचों बीच इस तरीके का कुबड़ होगा, किसमें, एक कुबड़ वाले में। अब जो दो कुबड़ वाला है इसमें क्या होगा, इस तरीके से दो कुबड़ होंगे। अब ये दोनों अलग अलग ऊंट हैं, लेकिन इनको कैसे, मतलब के कुबड़ से आपने इनको पहचान लिया, लेकिन इनके नाम क्या है आपको याद रखने हैं, क्योंकि एग्जामिनर वहीं से क्वेश्चन पुट अप करता है। तो आओ बात करते हैं। मैं बात करूं जो एक कुबड़ वाला ऊंट है इसको क्या कहा जाता है, तो याद रखना इसको ड्रोमेडेरी, क्या कहा जाता है, ड्रोमेडेरी ऊंट भी इसको कहा जाता है। इसके अलावा इसका एक और नाम है, इसको अरबेरियन ऊंट भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, अरबेरियन, अरबेरियन ऊंट भी इसको कहा जाता है। तो ये तो हो गए इनके सामान्य नाम। ऐसे ही मैं बात करूं जो दो कुबड़ वाला ऊंट है इसको क्या कहा जाता है, तो याद रखना इनको हम एशियन ऊंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, एशियन ऊंट बोलते हैं, या फिर इसके अलावा इसको बैक्टीरियंस भी कहा जाता है। क्या बोला जाता है, बैक्टीरियंस भी कहा जाता है। ये आपको याद रखना, ये इनके क्या है, सामान्य नाम है। अब आओ आगे बढ़ते हैं। इनको ड्रोमेडेरी ऊंट या अरबेरियन ऊंट क्यों बोला और इनको एशियन ऊंट या बैक्टीरियंस ऊंट क्यों बोला, तो सुनो, एक कुबड़ वाला जो ऊंट है ये कहां पर मिलेंगे? जो अरब कंट्रीज हैं उनमें पाए जाते हैं, इसीलिए इनको अरबेरियन ऊंट कहा जाता है। जबकि मैं बात करूं दो कुबड़ वाला जो ऊंट है इनको हमने एशियन ऊंट बोला, तो कारण क्या है? क्योंकि ये एशिया महाद्वीप में पाए जाते हैं, इसीलिए हमने इनको एशियन ऊंट बोला है। अब हम बात करते हैं इनके जूलॉजिकल नेम की। भाई आपने फसलों के अंदर क्या पढ़ा होगा? बॉटनिकल नेम पढ़ा होगा। फसलों के अंदर हम क्या बोलते हैं? बॉटनिकल नेम, जिसको हम हिंदी में वानस्पतिक नाम बोलते हैं। लेकिन यहाँ पशुओं के अंदर जब भी चर्चा होगी तो एक शब्द आएगा जेड एन, और इसका नाम क्या याद रखना है? जूलॉजिकल नेम। अच्छा, इसको जूलॉजिकल क्यों बोला, इसको बॉटनिकल क्यों बोला? तो जितनी भी फसलें होती है, क्या होती है फसलें, उनको हम वनस्पति विज्ञान के अंदर पढ़ते हैं, मतलब बॉटनी के अंदर पढ़ते हैं। तो यहां से हमने क्या उठाया? बी और एन से नाम, इसीलिए फसलों का बॉटनिकल नेम होता है। और जूलॉजिकल नेम किसका होता है? पशुओं का। जितने भी पशु हैं इनको हम कौन सी ब्रांच में पढ़ते हैं? जूलॉजी के अंदर पढ़ते हैं। तो यहां से हमने इसका जेड उठाया। तो आपको याद रखना है जितने भी एनिमल हैं उनके जूलॉजिकल नेम आपको याद होने चाहिए, ठीक है। जैसे कि गाय है, भैंस है, भेड़ है, बकरी है, मुर्गी है। अब हम बात कर रहे हैं किसकी? ऊंट की। तो आओ देखो ऊंट का जूलॉजिकल नेम। अब यहाँ पर दो ऊंट हैं तो दोनों के अलग-अलग नाम होंगे, बिल्कुल सीधी सी बात है, अलग-अलग नाम होंगे। इसका क्या है? इसका है मेरे दोस्त केमेलस, केमेलस ड्रोमेडेरियम। क्या याद रखना है? केमेलस ड्रोमेडेरियम, ये नाम याद रखना है, मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट है। जबकि मैं बात करूं जो दो कुबड़ वाला ऊंट है इसका जूलॉजिकल नेम क्या है? तो इसका जूलॉजिकल नेम है केमेलस, केमेलस बैक्टीरियंस। क्या है? केमेलस बैक्टीरियंस, इसका क्या है? जूलॉजिकल नेम है। तो दोनों अलग-अलग है, याद कैसे करोगे? बहुत सिंपल है, आपको कुछ नहीं करना, इन नाम का जाप करना है। अगर आपको कोई ऊंट दिखता है, जैसे कि आपको एक कुबड़ वाला ऊंट दिखा, तो आप क्या बोलोगे? आप बोलोगे केमेलस ड्रोमेडेरियम कि ये देखो ड्रोमेडेरी ऊंट जा रहा है, ये देखो अरबेरियन ऊंट है। अगर आपको कहीं जैसे कि दो कुबड़ वाला ऊंट दिख जाए, अब दो कुबड़ वाला ऊंट कहां पर दिखेगा? आप ठंडे प्रदेशों में जाओगे, लद्दाख वगैरह में, वहां पर ऊंट आपको दिखेंगे दो कुबड़ वाले, तो आप क्या बोलोगे? केमेलस बैक्टीरियंस बोलोगे। ये आपको याद रखना है। जब आप बार-बार आंखें बंद करके इनका नाम जपनाम करोगे तो ऑटोमेटिक आपको नाम याद हो जाएंगे परमानेंट, और एग्जाम में आप सही आंसर लगा के आओगे। आओ आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इनके परिवार की। परिवार मतलब समझ गए, फैमिली, किस परिवार से बिलोंग करते हैं। जैसे कि मैंने बताया गाय के बारे में। इसके अलावा मैं आपको भैंस पढ़ा चुका हूं, इसके अलावा बकरी हमने नहीं पढ़ी है, लेकिन बकरी का भी वीडियो आपको यूट्यूब चैनल CAPTAIN AGRO पे मिल जाएगा। इसके अलावा भेड़, ये जो चारों पशु है किस परिवार से बिलोंग करते हैं, ये बोवेडी परिवार से बिलोंग करते हैं। ठीक उसी प्रकार यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ ऊंट की, और ऊंट का जो परिवार है वो क्या है, केमेलिडी है। क्या है, केमेलिडी, याद रखना है। अच्छा, इसका परिवार भी क्या है, तो इसका परिवार भी क्या है मेरे दोस्त, केमेलिडी है। क्या है, केमेलिडी। ये नाम आपको याद रखने हैं, बहुत ईजी है, याद हो जाएगा। देखो यहाँ पे केमेलस और यहाँ पे केमेलिडी, तो दोनों का परिवार क्या हो गया, केमेलिडी हो गया। बात करें गुणसूत्र संख्या, जिसको हम क्या बोलते हैं, क्रोमोसोम नंबर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, क्रोमोसोम नंबर। गुणसूत्र संख्या कितनी होती है, तो दोनों में गुणसूत्र संख्या टू एन बराबर सेवेंटी फोर होती है। कितनी होती है, इसमें भी कितनी होगी, टू एन बराबर सेवेंटी फोर होगी। अब ये दोनों ऊंट कहां कहां पर पाए जाते हैं? अगर मैं बात करूं जो एक कुबड़ वाला ऊंट है ये कहां पर पाया जाएगा, तो याद रखना ये आपको मिलेंगे कहां पर, शुष्क, शुष्क व गर्म प्रदेशों में। कहां पर मिलेंगे, शुष्क व गर्म प्रदेशों में। जैसे कि कहां कहां पर मिलेंगे, ये मिलेगा आपको भारत में व अफ्रीका में। कहां मिलेगा, भारत व अफ्रीका में ये ऊंट आपको मिल जाएंगे। जबकि मैं बात करूं जो दो कुबड़ वाला ऊंट है ये आपको कहां पर मिलेगा, तो ये मिलेंगे आपको ठंडे प्रदेशों में। कहां पर मिलेंगे, ठंडे प्रदेशों में। अब ठंडे प्रदेश जैसे कि मैं बात करूं भारत की, तो ये ऊंट आपको कहां मिलेगा, लद्दाख में ये ऊंट आपको मिल जाएगा। ये आपको याद रखना है। अब जो पूरा संसार है, जो पूरा वर्ल्ड है, इसमें दो प्रजातियां ऊंट की हैं। एक तो एक कुबड़ वाला ऊंट है और एक दो कुबड़ वाले ऊंट है। लेकिन कितना कितना परसेंटेज, वैसे एग्जामिनर इतना ज्यादा डीपली क्वेश्चन नहीं देता है, लेकिन फिर भी बता देता हूं कि पूरे वर्ल्ड में, पूरे संसार में जो 96% ऊंट हैं वो कौन से हैं, एक कुबड़ वाले ऊंट हैं। जबकि मैं बात करूं दो कुबड़ वाले ऊंट कितने हैं, तो याद रखना ये 4 से 6% है। कितने हैं, कई किताबों में हो सकता है आपको 4 मिल जाए, किसी में 6 मिल जाए, यहाँ किसी में 94 मिल जाए, तो कंफ्यूज मत होना, एक सामान्य जानकारी मैं आपको दे रहा हूं। तो ये ऊंटों का क्या हो गया, वर्गीकरण हो गया, बहुत आसान है। आओ एक बार याद करवा देता हूं, आपका सबका फोकस बोर्ड पे होना चाहिए तभी जाके आपको याद होगा। हम बात कर रहे हैं ऊंट की। ऊंट को हमने क्या बोला, बताइए फटाफट। हमने ऊंट को क्या बोला, रेगिस्तान का जहाज बोला। ये आपको याद रखना है। क्यों बोला, क्योंकि ऊंट कई दिनों तक बिना पानी पिए रहता है। इसके अलावा गद्दीदार पैर होते हैं तो रेगिस्तान में चल भी सकता है। अच्छा, रेगिस्तान में चलता है तो सबसे मेन उद्देश्य क्या है, ऊंट पालने का। तो ये भी आपको याद रखना है। ऊंट किस लिए पाला गया, सबसे पहले ट्रांसपोर्टेशन के लिए पाला गया, मतलब सामानों को एक जगह से दूसरी जगह पे ले जाने के लिए ऊंट का प्रयोग किया गया। इसके अलावा ऊंट से क्या करते हैं, कृषि कार्य भी, कृषि कार्यों में भी काम लेते हैं, क्योंकि एक जो ऊंट होता है ना, ये एक जोड़ी बैल के बराबर काम करता है, मतलब दो बैलों के बराबर काम करता है। इसके अलावा आपने देखा होगा दिल्ली वगैरह में आपको ऊंट गाड़ी मिल जाएगी, पीछे गाड़ी होती है, आगे ऊंट होता है, मंडी में भी आपको मिल जाएगी। तो इस तरीके से इसके अनेक काम है। इसके अलावा इसका दूध जो है ऊंटनी का, उसको भी काम में लिया जाता है। तो अलग अलग उद्देश्य से ऊंट को पाला जाता है। आगे इस वीडियो में चर्चा करेंगे और भी, आओ फिलहाल इसका क्लासिफिकेशन हम देखते हैं। ऊंट दो प्रकार के, एक तो एक कुबड़ वाला और दो कुबड़ वाला। जो एक कुबड़ वाला ऊंट है इसको हमने क्या बोला, ड्रोमेडेरी ऊंट बोला, या फिर हमने इसको अरबेरियन ऊंट बोला। क्या बोला, अरबेरियन ऊंट या ड्रोमेडेरी। इसका जूलॉजिकल नेम क्या है, तो केमेलस ड्रोमेडेरियम है, याद रखोगे। परिवार केमेलेडी है। क्रोमोसोम नंबर टू एन बराबर सेवेंटी फोर है। शुष्क व गर्म प्रदेशों में पाए जाते हैं, भारत व अफ्रीका के अंदर पाए जाते हैं, याद रखना। और मैं बात करूं दो कुबड़ वाले जो ऊंट हैं, इसको हम क्या बोलेंगे, एशियन ऊंट या बैक्टीरियंस ऊंट बोलेंगे। केमेलस बैक्टीरियंस इसका क्या है, जूलॉजिकल नेम है। केमेलिडी इसका क्या है, परिवार है। गुणसूत्र संख्या टू एन बराबर सेवेंटी फोर है और ठंडे प्रदेशों में जैसे कि लद्दाख वगैरह में ये ऊंट पाए जाते हैं। आप फटाक से जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो भाई, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो। आइए आगे बढ़ते हैं। आई होप आप सभी ने अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब हम बात करेंगे ऊंट के बारे में और भी जानकारी। ये तो बिल्कुल इसका वर्गीकरण और सामान्य इंट्रोडक्शन मैंने आपको दिया है, बस इस वीडियो में आप एंड तक बने रहो। देखो क्या होता है, जैसे कि आप में से हो सकता है बहुत सारे बच्चे वीडियो में बीच में से वीडियो देख रहे हो, या बहुत सारे ऐसे भी होते हैं जो बिल्कुल एंड में देखे, तो इसे समझ में नहीं आता। जब भी कोई भी टॉपिक पढ़ो ना तो उसको स्टार्टिंग से लेकर एंड तक पूरा पढ़ा करो, तब जाके मजा आता है किसी भी टॉपिक को पढ़ने में। तो आओ बात करते हैं। अब हम बात करेंगे जो ऊंट हैं, ऊंट को भारत में सबसे पहले कौन लाया, भारत में ऊंट लाने का श्रेय किसको जाता है? भारत में ऊंट लाने का श्रेय, ऊंट लाने का श्रेय किसको जाता है? तो आपको याद रखना है सबसे पहले ऊंट कौन लाया भारत में और कहां से लाया, तो याद रखना है कौन लाए, मोहम्मद, मोहम्मद बिन, मोहम्मद बिन कासिम सबसे पहले भारत के अंदर ऊंट लाए। अच्छा, ये क्यों लाए और कहां से लाए, तो आपको याद रखना है जो मोहम्मद बिन कासिम है, भारत में क्या हो रहा था, एक तरीके से भारत को लूटने का काम चल रहा था, ये भारत को लूट रहे थे। तो ये अफगानिस्तान से आए थे, बाहर से आए थे। तो ये क्या है, जब भारत आए तो बीच में रेगिस्तान था। अब जब रेगिस्तान था तो सामान को लाने ले जाने के लिए इन्होंने सबसे पहले ऊंटों का प्रयोग किया, क्योंकि ऊंट कहीं दिन तक, सात दिन तक बिना पानी पिए रह सकता है, तो आसानी से ऊंट।
कहीं दिन तक, सात दिन तक बिना पानी पिए रह सकता है, तो आसानी से ऊंटों से सामान को लाने ले जाने का काम इन्होंने किया। इसके अलावा ऊंटों को युद्ध में भी काम में लिया गया, जो बड़े बड़े भारी भारी जो सामान है उनको लाने के लिए। करीबन करीबन ऐसा कहा जाता है कि तीन हजार ऊंट मोहम्मद बिन कासिम भारत लेकर आए थे। तो इसीलिए हमने क्या बोला कि सबसे पहले भारत में ऊंट लाने का जो श्रेय है किसको जाता है, मोहम्मद बिन कासिम को जाता है। ऐसा कहा जाता है कि सत्रह सौ सत्रह ईस्वी में ये ऊंट लाए थे भारत के अंदर। तो इतना आपको याद रखना है, इतना ज्यादा डीपली क्वेश्चन नहीं आता है, जस्ट आपकी जानकारी के लिए बताया जा रहा है। आप कोई सा भी एग्जाम दे लो Agriculture का, अगर आपके सिलेबस के अंदर camel है, ऊंट है, तो आपका क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। बस शर्त इतनी है कि वीडियो को पूरा देखना, अच्छे से देखना, कोई भी टॉपिक समझ में नहीं आए तो कमेंट कर देना, आपको रिप्लाई दे दिया जाएगा। तो ये तो बात हो गई किसकी, भारत की। अब हम बात करेंगे कि हमारे राजस्थान के अंदर सबसे पहले ऊंट कौन लाया। मतलब राजस्थान के अंदर, आपनो राजस्थान, राजस्थान में ऊंट लाने का श्रेय, ऊंट लाने का श्रेय किसको जाता है? तो फटाक से आंसर दे दो। राजस्थान में सबसे पहले ऊंट कौन लाए? पाबूजी लाए। कौन लाए? पाबूजी का नाम आपने सुना होगा, पाबूजी, ठीक है। पाबूजी कौन लाए? पाबूजी क्या लाए? ऊंट लाए। अब ऊंट लाए सबसे पहले, लेकिन ये कहां से लाए, इसके पीछे क्या कहानी है? तो अलग-अलग कहानियां हैं। एक छोटी सी स्टोरी मैं आपको सुना देता हूं कि ऊंट कैसे लाए, क्या रीजन था। तो देखो, जो पाबूजी हैं, इनकी जो भतीजी थी, भतीजी की शादी में भतीजी से इन्होंने वादा किया था कि मैं तुझे क्या करूंगा, लाल भूरे रंग का ऊंट गिफ्ट दूंगा, लाल भूरे रंग की मादा ऊंट मैं तुझे गिफ्ट दूंगा शादी में। अब इन्होंने वादा तो कर लिया, अब ऊंट लाए तो कहां से लाए? आसपास ऊंट है ही नहीं, क्योंकि ऊंट कहां मिलेंगे, जहां पे रेगिस्तान होगा। तो इन्होंने क्या किया, इनका एक मित्र था, इनका एक फ्रेंड था, उस फ्रेंड को ये बात बताई कि यार मेरे भतीजी की शादी है और उसको मुझे ऊंट देना है, अब ऊंट कहीं से भी लाने हैं। तो ये दोनों मिलके ऐसा कहा जाता है कि कहाँ गए, सात समंदर पार गए। और जब सात समंदर पार गए तो कहाँ, श्रीलंका गए। और कहा जाता है कि ऊंट कहाँ से लाए, श्रीलंका से लाए। एक कहानी के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूं, ऐसा कोई फिक्स नहीं है, जो डेटा मिला है वो मैंने आपको बता दिया। इसके अलावा कुछ एक और कहानी है कि राजस्थान से, मतलब राजस्थान में जब ये ऊंट लाए तो अपने भारत में ही कहीं और से ऊंट लाए थे, कहीं हो सकता है कि चोरी वोरी करने गए, कुछ ऐसी मान्यताएं भी हैं। वहां इनका युद्ध हुआ, युद्ध होने के बाद मतलब जिनके बीच युद्ध हुआ तो दोनों के बीच अच्छी खासी दोस्ती हो गई बाद में एंड में, तो उन्होंने इनको एक भूरे मादा रंग की, भूरा और लाल जो ऊंट है, मादा ऊंट, उनको मतलब उन्होंने इनको गिफ्ट दे दिया और ये ऊंट लेकर राजस्थान आ गए। तो अलग-अलग कहानियां हैं, अलग-अलग मान्यताएं हैं, बस आपको इतना याद रखना है कि भारत में सबसे पहले ऊंट कौन लाए, मोहम्मद बीन कासिम लाए, जबकि राजस्थान के अंदर सबसे पहले ऊंट कौन लाए? पाबूजी लाए। इसीलिए आज भी हमारे राजस्थान में अगर ऊंटों को कोई बीमारी होती है तो सबसे पहले किसकी पूजा की जाती है? पाबूजी की पूजा की जाती है। याद रखना, तो याद रखोगे, क्या याद रखोगे? अगर कोई भी बीमारी ऊंट में होती है, बीमारी होने पर, बीमारी होने पर किसकी पूजा की जाती है? पाबूजी, पाबूजी की पूजा की जाती है, पूजा की जाती है। और याद रखना, क्वेश्चन आता है कि ऊंट की सबसे खतरनाक बीमारी कौन सी है? सबसे, सबसे खतरनाक, सबसे खतरनाक बीमारी कौन सी है ऊंट की? तो आपका आंसर सीधा सीधा क्या जाएगा? सर्रा जाएगा। क्या जाएगा? सर्रा। और याद रखना, इस सर्रा बीमारी को हमारे राजस्थान के अंदर तिवरसा नाम से जाना जाता है। अच्छा, तिवरसा का अगर आप संधि विच्छेद करोगे तो अर्थ निकल के आएगा ती मतलब तीन और वर्षा मतलब वर्ष। तो ये जो बीमारी होती है तीन वर्ष तक चलती है, इसीलिए हमारे राजस्थान में इसको क्या कहा जाता है? तिवरसा कहा जाता है। और किसके द्वारा होती है? तो प्रोटोजोआ के द्वारा होती है। किसके द्वारा होती है? प्रोटोजोआ के द्वारा ये बीमारी होती है, ये आपको याद रखना है। अच्छा, ऊंट पालक जाति कौन सी है जो ऊंट का पालन करती है? ऊंट पालक जाति, एक क्वेश्चन भी आपसे पूछा जाता है। तो ऊंट पालक जाति रायका है। क्या है? रायका, जिनको हम रेबारी भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रेबारी। आपने वो रामदेव जी की कथा सुनी हो तो उसके अंदर एक नाम आता है रत्ना रेबारी, जो ऊंट लेकर उनकी बहन के ससुराल में जाता है। आई होप आपको स्टोरी याद होगी। तो आओ आगे बढ़ते हैं। रत्ना रेबारी की बात हो गई। अब मैं बात करूं कि भारत में सबसे ज्यादा ऊंट कहां पर पाए जाते हैं, तो भारत में सबसे ज्यादा ऊंट कहां पर पाए जाते हैं? राजस्थान के अंदर पाए जाते हैं। ऐसा कहा जाता है कि भारत के 80% ऊंट कहां पाए जाते हैं? राजस्थान में पाए जाते हैं। राजस्थान के बाद कौन से राज्य में पाए जाते हैं मेरे दोस्त? तो गुजरात में पाए जाते हैं। और गुजरात के बाद कौन से राज्य में पाए जाते हैं? तो हरियाणा में पाए जाते हैं। और हरियाणा के बाद कौन से राज्य में? तो याद रखोगे यूपी में। जो डेटा मैंने आपको दिया है ये कब का दिया है? ये मैंने आपको दिया है बीसवीं पशु गणना का। कब का दिया है? बीसवीं पशु गणना का डेटा मैंने आपको दिया है। याद रखना, बीसवीं पशु गणना के अनुसार ऊंटों की संख्या अगर आपसे पूछ ली जाए, बीसवीं पशु गणना, पशु गणना के अनुसार, अनुसार ऊंटों की संख्या, ऊंटों की संख्या अगर आपसे पूछ ली जाए तो आपका आंसर क्या होगा? 0.25 मिलियन होगा, मतलब 25 लाख ऊंट हैं। कितने ऊंट हैं? 25 लाख ऊंट हैं। तो ये आपको याद रखना है। इसके अलावा ऊंट जो है, जो ऊंट है इसकी त्वचा पर, इसकी खाल पर मीनाकारी की जाती है, मतलब कुछ कला की जाती है, उस कला को क्या कहा जाता है, क्वेश्चन भी आपसे पूछा जाता है। तो याद रखना, ऊंट की खाल पर जो मीनाकारी की जाती है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको उस्ता कला के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? उस्ता कला के नाम से जाना जाता है। तो ऊंट के बारे में अभी सामान्य जानकारी है। आई होप एक एक पॉइंट आपको समझ में आ रहा होगा। कोई भी डाउट है कमेंट में बता देना। आइए फिर से एक बार फटाक से स्क्रीनशॉट ले लो, वीडियो को पॉज कर लिया करो और उसके बाद नोट कर लिया करो ताकि आप इसको बाद में पढ़ सको। आओ बात करते हैं, एक बार इसको फटाक से रिवाइज करवा देता हूं। राज्य पशु का दर्जा 30 जून 2014 को दिया गया। भारत में ऊंट लाने का श्रेय किसको जाता है? मोहम्मद बिन कासिम को जाता है। राजस्थान में ऊंट लाने का श्रेय किसको जाता है? पाबू जी को जाता है, याद रखना। बीमारी होने पर कौन से लोक देवता की पूजा की जाती है? पाबूजी क्या है? एक लोक देवता है, तो पाबूजी की पूजा की जाती है। सबसे खतरनाक ऊंट की बीमारी कौन सी है? सर्रा है, जिसको तिवरसा राजस्थान के अंदर कहा जाता है और प्रोटोजोआ जनित है। इसके अलावा ऊंट पालक जाति कौन सी है? रायका या रेबारी है। सबसे ज्यादा ऊंट राजस्थान में है भारत में, फिर उसके बाद गुजरात, हरियाणा, उत्तर प्रदेश। बीसवीं पशु गणना के अनुसार कुल ऊंटों की संख्या कितनी है? तो बोलोगे 0.25 मिलियन या 25 लाख है। जो मीनाकारी की जाती है उसको क्या बोला जाता है? उस्ता कला बोला जाता है। आओ आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करेंगे इसकी और भी सामान्य जानकारी की, जैसे कि गर्भकाल अवधि कितने दिन की होती है, श्वास दर कितनी होती है, इसके अलावा नाड़ी की गति की हम बात करेंगे, इसके बॉडी टेम्परेचर की बात करेंगे। बहुत सारे क्वेश्चंस यहाँ से बनते हैं, तो एक भी क्वेश्चन आपका बाहर नहीं जाने वाला, बस आप वीडियो देखते रहिए। बात करेंगे इसके गर्भकाल की। अच्छा, जो गर्भकाल होता है उसको हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं? जेस्टेशन पीरियड बोलते हैं मेरे दोस्त। क्या बोलते हैं? जेस्टेशन पीरियड। अच्छा, गर्भकाल होता क्या है समझ लो। गर्भ धारण से लेकर प्रसव तक का जो समय होता है उसको गर्भकाल अवधि या जेस्टेशन पीरियड कहा जाता है। मतलब मादा ऊंट बच्चे को कितने दिन तक पेट में रखती है उसी को जेस्टेशन पीरियड बोलोगे या गर्भकाल अवधि बोलोगे। अब कितने दिन तक, जैसे कि इंसानों में क्या होता है, नौ महीने होता है, ऐसे यहाँ पर ऊंटों की बात की जाए तो ऊंट, मादा ऊंट 390 से 410 दिन तक बच्चे को पेट में रखती है और ये क्या है, इसकी गर्भकाल अवधि है। एक क्वेश्चन आपसे पहले भी एग्जाम के अंदर पूछा गया है। अच्छा, प्रथम उम्र क्या होती है प्रजनन के लिए मादा ऊंट में या गर्भधारण के लिए? क्वेश्चन भी अगर आपसे पूछ लिया जाए, प्रथम प्रजनन की उम्र, प्रथम प्रजनन की उम्र अगर आपसे पूछ ली जाए तो मादा ऊंट में कब होती है भाई? तीन से चार वर्ष में।
तीन से चार वर्ष, ये आपको याद रखना है। जबकि मैं बात करूं नर, तो नर पूरे तरीके से, पूरे तरीके से सात से आठ साल में प्रजनन योग्य हो जाता है, आपको याद रखना है। जैसे कि मैं बात करूं कि ऊंट का वजन कितना होता है, तो 500 से 600 किलो होता है, याद रखोगे। आओ आगे बढ़ते हैं। फिलहाल हम बात करते हैं, मैंने यहाँ पर लिखा रेगिस्तान का जहाज। जब मैंने जहाज बोला तो कहीं ना कहीं पानी की बात आई कि पानी कई दिन तक नहीं पीता है, तो कितना पानी पीता है भाई जब पीता है? आपने, अगर आप गांव से बिलोंग करते हो तो आई होप आप जानते होंगे कि जब हम किसी बकरी को पानी पिलाएंगे, सपोज करो कोई बकरी है, अगर उसको आप पानी पिलाओगे तो एक बाल्टी भर के आप ले जाओगे, जिसमें काम हो जाएगा, बकरी की प्यास बुझ जाएगी। एक बाल्टी में तो मुझे लग रहा है कि दो तीन बकरियां पानी पी लेगी। अगर गाय भैंस को पिलाना हो तो चार पांच बाल्टियों की हमें आवश्यकता पड़ेगी। ऐसे मैं बात कर रहा हूं ऊंट की, क्या कभी आपने ऊंट को पानी पिलाया कि कितने पानी की रिक्वायरमेंट पड़ती होगी, कितना पानी पीता होगा? जब एक बार ऊंट पानी पीता है तो एक बार में लिखोगे, एक बार, एक बार में ऊंट, एक बार में ऊंट कितना पानी पीता है? 135 लीटर, 135 लीटर पानी पीता है। ये आपको याद रखना है अच्छे तरीके से। कितना पानी पीता है? 135 लीटर। कहीं किताबों में आपको कुछ इस तरीके से मिल जाए तो कंफ्यूज मत होना, 135 से 150 लीटर, बात एक ही है, याद रखोगे। ये तो एक बार में पानी पिया, लेकिन मैं बात कर रहा हूं अब डेली, किसको रोजाना कितने पानी की आवश्यकता होती है, मैं बात कर रहा हूं रोजाना की, तो याद रखोगे। अब हम बात करेंगे रोजाना, रोजाना ऊंट को, ऊंट को कितने की, 18 से 36 लीटर, 18 से 36 लीटर पानी की आवश्यकता होती है। याद रखोगे, वो तो पानी मिलता नहीं है इसलिए नहीं पीता है। एक और बात, जो ऊंट है रेगिस्तान में होता है। अब आप जानते हो कि रेगिस्तान में दिन में तापमान बहुत ज्यादा, रात में बहुत कम, मतलब कितना तापमान ये सहन कर सकता है। तो याद रखोगे जो ऊंट हैं ये 45 से 49 डिग्री सेल्सियस तापमान सहन कर लेता है दिन में, और नाइट में 30 डिग्री सेल्सियस तापमान। अब देखो इतना तापमान है फिर भी इस ऊंट को पसीना नहीं आता है। क्या रीजन है ऊंट को पसीना नहीं आता है? तो उसका कारण क्या है? क्योंकि ऊंट की जो त्वचा है उसमें पसीना ग्रंथियां, पसीना ग्रंथियां नहीं पाई जाती हैं। क्या याद रखोगे? नहीं पाई जाती हैं, ये आपको याद रखना है। आओ आगे बढ़ते हैं। ये बात हो गई पानी की। जब प्रेग्नेंट जो camel है, मतलब जो मादा ऊंटनी है, बच्चे को जन्म देती है, उस समय बच्चे का भार कितना होता है, एक क्वेश्चन भी आपसे एग्जाम में पहले पूछा गया है। तो याद रखोगे बच्चे बच्चे का जन्म के समय भार, जन्म के समय भार कितना होता है? तो 35 से 40 किलो का बच्चा होता है पहली बार में। कितना? 35 से 40 किलो इसका वजन होता है। और जब बच्चे का जन्म होता है तब ऐसा कहा जाता है कि कुबड़ नहीं होता है। फिर धीरे धीरे जब ये चलने योग्य हो जाता है, अच्छी खासी डाइट लेने लग जाता है, तो धीरे धीरे कुबड़ का विकास होता है। अच्छा, कुबड़ से एक और पॉइंट मुझे याद आ गया, आपके लिए नोट कर लेना। जो कुबड़ है, कुबड़ में किसका संग्रहण होता है? कुबड़ में संग्रहण। कुछ लोग ऐसे बोलते हैं कि जो ऊँट का कुबड़ होता है, ऊँट इसमें पानी भर के रखता है और जब उसको जरूरत पड़ती है तब यहाँ से पानी ले लेता है। क्या ऐसा पॉसिबल है? क्या ऐसा पॉसिबल नहीं है। ऊँट कुबड़ में पानी नहीं, वसा रखता है। इसमें क्या होता है? वसा का संग्रहण होता है। ये आपको अच्छे से याद रखना है। तो यहाँ पर क्या लिखोगे? कुबड़ में किसका संग्रहण? वसा का संग्रहण होता है, वसा का संग्रहण। अच्छा, वसा से एक और चीज याद आई मुझे, जो ऊंटनी का दूध होता है ये काफी अच्छा होता है। ऐसा कहा जाता है कि गाय की तुलना में भी अच्छा होता है, क्योंकि इसमें फैट कम होता है और जब फैट कम होता है तो पीने योग्य होता है, काफी अच्छा होता है। और ऐसा कहा जाता है कि इसका जो दूध होता है इससे दही नहीं बनता है। अच्छा, दही क्यों नहीं बनता? इसके पीछे भी रीजन है। इसका अगर दही बनाओगे आप तो बहुत ज्यादा पतला बनेगा और उस पतले दही को क्या कहा जाता है? तो ड्रिंकिंग कर्ड कहा जाता है, मतलब पीने योग्य दही उसको कहा जाता है। और इसके दूध में जो मादा ऊँटनी है, इसके दूध में कौन सा विटामिन पाया जाता है, ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जाता है। तो याद रखोगे जिसका दूध होता है, दूध उसमें विटामिन सी पाया जाता है। क्या पाया जाता है? विटामिन सी पाया जाता है। ये आपको याद रखना है, मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट है। आओ बात कर लेते हैं श्वास दर की कि ऊंट एक मिनट में कितनी बार श्वास लेता है। तो ऊंट पांच से सात बार प्रति मिनट क्या करता है? श्वास लेता है। इसके अलावा मैं बात करूं जैसे कि नाड़ी की गति कितनी होती है, नाड़ी गति ऊंट में कितनी होती है, तो आपका आंसर जाएगा कितनी होती है? 28 बार प्रति मिनट होती है। कितनी होती है? 28 बार प्रति मिनट होती है। इसी के साथ बात कर लेते हैं इसके बॉडी टेम्परेचर की, शारीरिक तापमान कितना होता है। तो देखो सुबह के समय तापमान अलग होता है और शाम के समय अलग होता है, मतलब इसका तापमान बदलता रहता है। अगर मैं बात करूं किसकी, सुबह के समय की, तो सुबह के समय इसका तापमान होता है 34 डिग्री सेल्सियस फारेनहाइट में 92.5 डिग्री फारेनहाइट अप्रोक्स, ठीक है। इसके अलावा जैसे कि मैं बात करूं शाम का समय, तो शाम के समय तापमान कितना होता है, तो देखो ये होता है 37 डिग्री सेल्सियस। दिन में तो मेरे हिसाब से 41 तक चल जाता है, लेकिन आप सुबह शाम का याद रखो। इसको फारेनहाइट में क्या लिखोगे, 98.5 डिग्री फारेनहाइट आप नोट कर लोगे। तो क्या हो गया, बॉडी टेम्परेचर हो गया। ऊंट के बारे में अभी सामान्य जानकारी चल रही है, अभी नस्लें नहीं आई है। आगे आने वाले वीडियोस में हम बात करेंगे एक ऊंट के लिए कितना स्थान चाहिए, इसके अलावा इसमें प्रजनन क्रिया को क्या बोलते हैं, बच्चा देने की क्रिया को क्या बोलते हैं, मध्यकाल कितना होता है, ठीक है। इसके अलावा मध्य चक्र कितने दिन का होता है, सारे के सारे पॉइंट आगे आने वाले वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। कितने दिन का होता है, सारे के सारे पॉइंट आगे आने वाले वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। आई होप आज का वीडियो आपको पूरा समझ में आया होगा। अगर कोई भी डाउट है तो चैट बॉक्स में बता देना, आपको आंसर दे दिया जाएगा या अगले वीडियो में आपको समझा दिया जाएगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसको अधिक से अधिक लाइक करें, शेयर करें और जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, पास में जो बेल आइकन है उस पर क्लिक करें ताकि आने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। और हाँ, जिनको भी camel का पार्ट टू देखना है, क्या देखना है, पार्ट टू, कमेंट बॉक्स में पार्ट टू जरूर लिखें। चाहो तो आप जय जवान जय किसान भी लिख सकते हो। हम मुलाकात करेंगे अगले वीडियो में, तब तक आप सभी को मेरा राम राम, नमस्कार, जय जवान जय किसान, जय हिंद फ्रेंड।